दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे LT grade, TGT PGT, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और नेट JRF के लिए मानव भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन। इसमें हम जनसंख्या एवं नगरीकरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कंटिन्यू करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों ये प्रश्न प्रीवियस ईयर्स पेपर्स में पूछे गए हैं, जो आपके आगामी परीक्षाओं में पूछे जाने संभावित हैं, इसलिए इन प्रश्नों को तैयार करना बहुत ज़रूरी है। देखिए आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है दोस्तों, कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि दक्षिण अमेरिका की लगभग 90% जनसंख्या तटीय प्रदेशों में केंद्रित है, बिल्कुल सही है। कारण है कि दक्षिण अमेरिका का तटीय प्रदेश उत्तम जलवायु, प्रकृति मैदान, विस्तृत मैदान और विपुल खनिज संपदा संपन्न है, तो ये भी सही है। दोस्तों यहाँ पर 90% जनसंख्या तटीय प्रदेशों में पाए जाने का कारण जो है बिल्कुल सही है। तो सही उत्तर हो जाएगा कथन और कारण दोनों सही है, और कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है, क्योंकि दक्षिण अमेरिका का तटीय प्रदेश उत्तम जलवायु, विस्तृत मैदान और विपुल खनिज संसाधन से संपन्न है। यही कारण है कि लगभग 90% यहाँ की जनसंख्या तटीय प्रदेशों में निवास करती है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, कोटि आकार नियम के अनुसार यदि पांचवी कोटि के शहर की जनसंख्या 15 लाख है तो सबसे बड़े शहर की जनसंख्या कितनी होगी, आपको बताना है। तो यहाँ पर जिफ द्वारा रैंक साइज यानी कोटि आकार के संबंध को सूत्र द्वारा दर्शाया गया है। आप इस सूत्र को देख लीजिए, P I is equal to K बटे आर आई, जहाँ पी आई आर रैंक वाले नगर की प्रत्याशित जनसंख्या है, आर वन नगर की अवरोही क्रम की रैंक है और के बृहत्तम नगर की जनसंख्या है। तो बृहत्तम नगर की जनसंख्या आपकी 15 लाख हो गई और इंटू फाइव हो जाएगा 75 लाख। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, 75 लाख जनसंख्या हो जाएगी सबसे बड़े शहर की। अगला प्रश्न है, जी के जिफ ने कोटि आकार संबंधी कौन से सूत्र का प्रतिपादन किया है? तो सही उत्तर क्या है दोस्तों, ये फार्मूला आप देख सकते हैं। जी के जिफ ने कोटि आकार संबंधी P R is equal to P I बटे आर, ये ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है, इस सूत्र का प्रतिपादन किया है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका की बहुसंख्यक जनसंख्या 100% पश्चिमी 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर के पूर्व में निवास करती है, ये आपका कथन है। कारण है कि संयुक्त राज्य अमेरिका का औद्योगिक क्षेत्र सघन जनसंख्या, बहुत से नगर, सघन औद्योगिकरण और सर्वोत्तम परिवहन सुविधा संपन्न है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा, कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन का सही स्पष्टीकरण देता है। क्योंकि दोस्तों आप देख लीजिए कि संयुक्त राज्य अमेरिका में जो अधिकांश जनसंख्या है 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर के पूर्व में निवास करती है और इसका प्रमुख कारण इस क्षेत्र में व्यापक औद्योगिकरण और परिवहन सुविधाओं का व्यापक विस्तार होना है। इसलिए कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या करता है। अगला प्रश्न है, नगरीय केंद्र का संकेंद्रीय वृत्त सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो याद रखिए अर्नेस्ट बर्गेज। देखिए, नगरीय केंद्र का संकेंद्रीय वलय या वृत्त सिद्धांत अर्नेस्ट बर्गेज के द्वारा प्रतिपादित किया गया था, याद रखिएगा। होमर हायट द्वारा खंड स्तर सिद्धांत और हैरिस तथा उलमैन के द्वारा बहुनाभिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। तो याद रखिएगा, नगरीय केंद्र का संकेंद्रीय वृत्त सिद्धांत अर्नेस्ट बर्गेज द्वारा प्रतिपादित किया गया था। अगला प्रश्न है, नगरीय वृद्धि का बहुनाभिक सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? तो अभी अभी आपने पढ़ा हेरिस और उलमैन द्वारा दोस्तों, तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। हेरिस और उलमैन ने नगरीय वृद्धि का बहुनाभिकी सिद्धांत प्रतिपादित किया है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन नगरीय संरचना और संरचनात्मक विकास का मॉडल नहीं है? ऑप्शन देखिए, समावेशी पदानुक्रम सिद्धांत, संकेंद्रित क्षेत्र सिद्धांत, खंडी सिद्धांत या बहुनाभिक सिद्धांत। तो सही उत्तर ऑप्शन ए, समावेशी पदानुक्रम सिद्धांत। दोस्तों, समावेशी पदानुक्रम सिद्धांत ये नगरीय संरचना और संरचनात्मक विकास का मॉडल नहीं है, जबकि अन्य तीन नगरीय संरचना के मॉडल हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए कि नगरीय जनसंख्या की आश्चर्यजनक वृद्धि के कारण वर्ष 2005 तक विश्व की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत से अधिक नगरीय जनसंख्या हो जाने की संभावना है? तो सही उत्तर है आपका ये 50 प्रतिशत। दोस्तों 2005 तक जो है नगरीय जनसंख्या की वृद्धि में इतनी वृद्धि की बात की गई थी कि 50 प्रतिशत से अधिक नगरीय जनसंख्या होने की संभावना है। लेकिन आप देख सकते हैं कि वर्तमान में ये आंकड़े ये हैं कि विश्व विकास संकेतक के अनुसार 2020 में विश्व की छप्पन दशमलव एक पाँच प्रतिशत जनसंख्या शहरी हो गई है। कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं कि डब्ल्यू यू पी का रूप है वर्ल्ड अर्बनाइजेशन प्रॉस्पेक्ट्स, जो संयुक्त राष्ट्र वैश्विक शहरी जनसंख्या के आंकड़े प्रस्तुत करती है। डब्ल्यू यू पी 2014 के संशोधित के अनुसार वैश्विक शहरी जनसंख्या वर्ष 1990 में तिरालीस प्रतिशत थी, 2050 में इसके छाछठ प्रतिशत होने की संभावना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र आंकड़ों के अनुसार 2030 में विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत नगरीय अधिवासों में निवास करेगा? तो पैंसठ प्रतिशत, बासठ प्रतिशत, अट्ठावन या साठ। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी साठ प्रतिशत। अगर जो संयुक्त राष्ट्र संघ के नवीनतम आंकड़े देखें तो उसके अनुसार ऐसा अनुमान है दोस्तों कि वर्ष 2030 तक विश्व जनसंख्या का 60 प्रतिशत नगरीय अधिवासों में निवास करेगा। और संयुक्त राष्ट्र की द वर्ल्ड सिटीज इन 2018 रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2018 में विश्व की कुल जनसंख्या का पचपन दशमलव तीन प्रतिशत नगरीय अधिवासों में निवास करता है।
अगला प्रश्न है, दक्षिण एशिया के निम्नलिखित देशों में किस एक में अधिकतम नगरीकरण स्तर है? आप देख लीजिए, श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान और नेपाल। तो इसमें पाकिस्तान में नगरीकरण स्तर सर्वाधिक है। तो आप देख सकते हैं दिए गए विकल्पों में दक्षिण एशिया के पाकिस्तान में अधिकतम नगरीकरण स्तर है। विश्व विकास संकेतक के अनुसार वर्ष 2020 में श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान और नेपाल की शहरी जनसंख्या का प्रतिशत अट्ठारह, उन्नीस, अड़तीस, सैंतीस और इक्कीस है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 2020 में श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान और नेपाल। तो बांग्लादेश में अगर जो हम देखें तो इस समय 2020 में बांग्लादेश की जो है शहरी जनसंख्या का प्रतिशत अड़तीस हो गया है, जबकि पाकिस्तान में ये सैंतीस है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व के चार बृहत्तम नगरों की सही जनसंख्या अनुक्रम में ह्रास क्रम को प्रदर्शित करता है? तो सही उत्तर हो जाएगा टोक्यो, दिल्ली, शंघाई और मुंबई। आप देख सकते हैं कि जब ये प्रश्न पूछा गया था तो संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या के अनुसार वर्ष 2016 में विश्व के चार बृहत्तम नगर का सही क्रम टोक्यो सर्वाधिक, दिल्ली, शंघाई और मुंबई था। अगला प्रश्न है 2016 में विश्व का चौथा सबसे बड़ा नगर कौन सा था? मुंबई, शंघाई, साओ पोलो और मैक्सिको। तो सही उत्तर है इसमें जो ऑप्शंस दिए गए हैं, मुंबई 2016 में दुनिया का चौथा सबसे बड़ा नगर था। अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व के चार विशाल नगरों की जनसंख्या के आंकड़ों का अवरोही क्रम में सही अनुक्रम क्या है? तो देखिए दोस्तों, वर्ल्ड अर्बनाइजेशन रिपोर्ट के अनुसार आ जाइए, जो वर्ल्ड अर्बनाइजेशन प्रॉस्पेक्ट रिवीजन 2018 के आंकड़े हैं, इसमें जनसंख्या की दृष्टि से याद रखिएगा 10 विशाल नगर, इसमें टोक्यो, उसके बाद दिल्ली, फिर शंघाई, फिर Sao Paulo, Mexico City, काहिरा, मुंबई, बीजिंग, ढाका और ओसाका हैं। तो ऊपर जो ऑप्शंस दिए गए हैं उनमें से कोई भी ऑप्शंस इनसे मैच नहीं करता है, लेकिन आप देख लीजिएगा कि 2018 के आंकड़ों के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से 10 विशाल नगर Tokyo, Delhi, Shanghai, Sao Paulo, Mexico हैं। अगला प्रश्न है, यदि किसी जनसंख्या समूह में एक रूपता नहीं है तो किस प्रकार का प्रतिचयन या सैंपलिंग की जाएगी? तो ये महत्वपूर्ण है, ये स्तरित सैंपलिंग की जाएगी। दोस्तों, यदि किसी जनसंख्या समूह में एक रूपता नहीं है तो स्तरित प्रकार का प्रतिचयन या सैंपलिंग किया जाएगा। अगला प्रश्न है, नगरीय भूमि उपयोग के संकेंद्रीय पेटी सिद्धांत को प्रदर्शित करने वाले दिए हुए आरेख में एक्स चिन्हित को क्या कहते हैं? यहाँ पर एक्स चिन्हित को क्या कहते हैं? ऑप्शन देख लीजिए दोस्तों, केंद्रीय व्यापारिक क्षेत्र, निम्न वर्ग आवासी, मध्य वर्ग आवासी या उच्च वर्ग आवासी। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, निम्न वर्ग आवासी। देखिए दोस्तों, दिए गए आरेख में जो यक्ष चिन्हित क्षेत्र था ये निम्न वर्ग आवासीय क्षेत्र को प्रदर्शित करता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देख सकते हैं कि जी के जिप्फस के अनुसार प्रधान नगर की संभावना संभावित जनसंख्या गणना निम्न में से किस सूत्र द्वारा संभावित है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं P I is equal to sigma P by sigma one by R. तो ये जो ऑप्शन बी है ये सूत्र आपका लगेगा। और जी के जिप्फ के अनुसार प्रधान नगर की संभावित जनसंख्या की गणना P one is equal to sigma P बटे सिग्मा वन बाई are से संभावित है। अगला प्रश्न है, नगरीय उपांत के विषय में सही कथन क्या है? तो सही उत्तर हो जाएगा नगरीय उपांत के विषय में सही कथन, नगर के चारों ओर उसकी प्रशासनिक सीमा से परे क्षेत्र होता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, नगरीय उपांत नगर के चारों ओर उसकी प्रशासनिक सीमा से परे जो क्षेत्र होता है उसको नगरीय उपांत कहते हैं। अगला प्रश्न है, सही कथन चुनिए। पहला है कि सर्वप्रथम आरबैक ने नगरीय आकार और उनके मध्य कोटि का प्रेक्षण किया और उसके काफ़ी समय बाद जिफ ने इस अवधारणा को औपचारिक रूप दिया। दूसरा है कि कोटि आकार नियम पर आरबैक और जिफ दोनों ने साथ कार्य किया। तीसरा है कि आरबैक और जिफ दोनों ही कोटि आकार नियम से संबंधित नहीं हैं, जिफ कोटि नियम से संबंधित नहीं है। तो इसमें से कौन सा इसमें सही उत्तर है? तो सही है केवल ए। दोस्तों, सबसे पहले आरबैक पहला व्यक्ति था जिसने ये बताया कि जब किसी देश के नगरों के साइज के अनुसार क्रमबद्ध किया जाता है तो नगर की रैंक और उसके साइज का भजनफल समान होता है। जिफ ने 1941 में इस सहसंबंध को स्वीकार करते हुए रैंक साइज संबंध को अपने सूत्र द्वारा व्यक्त किया था। केवल ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, नगर उपांत शब्द का प्रयोग सबसे पहले 1937 में किसके द्वारा किया गया था? तो याद रखिएगा दोस्तों, टी लिन स्मिथ। देखिए, नगर उपांत शब्द का प्रयोग सबसे पहले 1937 में टी लिन स्मिथ के द्वारा किया गया था। याद रखिएगा, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, नगरीय गांव प्रायः पाए जाते हैं कहाँ पर? भारत में, चीन में, यूएसए में या श्रीलंका में? तो सही उत्तर है यूएसए में। दोस्तों, नगरीय गांव प्रायः संयुक्त राज्य अमेरिका में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, क्षेत्रीय विस्तार की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सबसे छोटा है? देखिए, सांस्कृतिक परिमंडल, सांस्कृतिक प्रदेश, सांस्कृतिक विश्व या सांस्कृतिक हार्थ। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, सांस्कृतिक हार्थ। दोस्तों, सांस्कृतिक हार्थ उपयुक्त विकल्पों में दिए गए अन्य क्षेत्रीय विस्तारों में सबसे छोटा होता है। अगला प्रश्न है कि यदि प्रधान नगर की जनसंख्या 20 लाख है तो उस क्षेत्र के चतुर्थ नगर की जनसंख्या कोटि आकार नियम के अनुसार लाख में कितनी होगी? तो सही उत्तर है पाँच लाख होगी दोस्तों। और आप देख सकते हैं कि P I is equal to K बटे लेमडा आई, तो पी आई लेमडा रैंक वाले नगर की प्रत्याशित जनसंख्या, के बृहत्तम नगर की जनसंख्या, लेमडा आई नगर की अवरोही क्रम की रैंक, तो ये पाँच लाख हो जाएगी दोस्तों। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रोमन भाषाई वर्ग में सम्मिलित हैं कौन? तो ये याद रखने वाली चीज़ है, रोमन वर्ग या रोमन भाषाई वर्ग में स्पेनिश, पुर्तगाली, फ्रेंच, फ्रेंच और इटालियन आपके शामिल हैं। तो इटालियन तो इसमें महत्वपूर्ण है, इटालियन रहेगा रहेगा। रोमन भाषाई वर्ग में जिन वर्गों को शामिल किया जाता है उसमें स्पेनिश, पुर्तगाली, फ्रेंच, इटालियन और जर्मन आदि हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, जनसंख्या विभव संकल्पना का विकास निम्नांकित में से किस विद्वान ने किया था? तो याद रखिए, जनसंख्या विभव संकल्पना का विकास स्टीवर्ट और बार्नट बार्नट द्वारा किया गया था। तो याद रखिएगा दोस्तों, जनसंख्या विभव संकल्पना स्टीवर्ट और बार्नट द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है? स्पेनिश, अरबी, अंग्रेजी और मंदारिन। तो सही उत्तर है मंदारिन, ऑप्शन डी। दोस्तों मंदारिन भाषा जो चीनी भाषा है, लेकिन भाषा संबंधी जनांकिकी स्रोत के अनुसार विश्व की शीर्ष पाँच भाषाओं में अंग्रेजी इस समय सर्वाधिक हो गई है, मंदारिन दूसरे स्थान पर है। लेकिन जब ये प्रश्न पूछा गया था तो मंदारिन भाषा बोलने वाले सबसे अधिक लोग थे। पहले स्थान पर इस समय अंग्रेजी, दूसरे पर मंदारिन, तीसरे पर हिंदी है जिसको बोलने वाले 600 मिलियन लोग हैं। उसके बाद स्पेनिश और अरबी मानक हैं। अलगा अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है? इसमें देखिए स्पेनिश, अरबी, अंग्रेजी और मंदारिन। तो देखिए दोस्तों, वर्तमान में जो आंकड़े हैं उसमें अंग्रेजी भाषा सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है। अगला प्रश्न है, बोलने वाले लोगों की संख्या के घटते हुए क्रम में विश्व की भाषाएँ कौन सी हैं? तो जब ये प्रश्न पूछा गया था तो ये देखिए ऑप्शन ये सही हो जाएगा डी की मंदारिन, इंग्लिश, हिंदी। लेकिन अगर जो अब देखा जाए तो इंग्लिश, इंग्लिश, मंदारिन और हिंदी भाषाएँ हैं। इंग्लिश, मंदारिन और हिंदी ये भाषाओं का सही क्रम हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रवास दूरी और जनसंख्या आकार के मध्य संबंध प्रयोग को गुरुत्व मॉडल के द्वारा किसने प्रदर्शित किया था? जिफ, मिलर, माल्थस या जेलेंस्की ने? तो सही उत्तर है जिफ द्वारा। दोस्तों दोस्तों प्रवास दूरी और जनसंख्या आकार के मध्य संबंध प्रयोग को गुरुत्व मॉडल के द्वारा जिफ ने प्रदर्शित किया था। अगला प्रश्न, जनसंख्या की आयु और लिंग को प्रदर्शित करने के लिए कौन सा आरेख उपयुक्त है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है पिरामिड आरेख। याद रखिए दोस्तों, जनसंख्या की आयु और लिंग को प्रदर्शित करने के लिए पिरामिड आरेख उपयुक्त होता है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, केंद्रीय स्थल की केंद्रीयता सर्वोत्तम ढंग से चित्रित होती है किस संरचना में? तो इसकी अवस्थिति से, आकार से, औद्योगिक संरचना से या इसके पृष्ठ प्रदेश में निवासित जनसंख्या के लिए प्रदत्त कार्यों से। तो सही उत्तर है दोस्तों, केंद्रीय स्थल की केंद्रीयता सर्वोत्तम ढंग से चित्रित होती है इसके पृष्ठ प्रदेश में निवासित जनसंख्या के लिए प्रदत्त कार्यों से। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, केंद्रीय स्थल में केंद्रीयता सर्वोत्तम ढंग से इसके पृष्ठ प्रदेश में निवासित जनसंख्या के लिए प्रदत्त कार्यों से चित्रित होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रादेशिक नियोजन को अधिनगरीय क्षेत्र में गतिविधियों के व्यवस्थापन में सामाजिक उद्देश्यों के सूत्रीकरण और स्पष्टीकरण की प्रक्रिया के रूप में सबसे पहले किसने परिभाषित किया? तो सही उत्तर है जॉन फ्रीडमैन। देखिए दोस्तों, प्रादेशिक नियोजन को अधिनगरीय क्षेत्र में गतिविधियों के व्यवस्थापन के रूप में सामाजिक उद्देश्यों के सूत्रीकरण और स्पष्टीकरण की प्रक्रिया के रूप में जॉन फ्रीडमैन ने परिभाषित किया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे छोटा शहर है, आपको बताना है। देखिए सबसे छोटे शहर में आप आ जाइए मनीला, जकार्ता, कुआलालंपुर और ओसाका। तो आप देखिए दोस्तों, विश्व का सबसे छोटा शहर इसमें से कुआलालंपुर हो जाएगा। कुआलालंपुर की जनसंख्या 2018 में पचहत्तर लाख चौंसठ हज़ार थी और मनीला, ओसाका और जकार्ता इससे बड़े शहर रहे। तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, कुआलालंपुर। अगला प्रश्न है, किसी भी सेवा के लिए जनसंख्या सीमा यानी जनसंख्या की लिमिट की सही व्याख्या कौन सा कथन करता है? तो सही उत्तर है दोस्तों, अधिकतम दूरी जो लोगों को सेवा का उपयोग करने के लिए तय करनी पड़ती है, ये जनसंख्या सीमा कहलाती है। आप देख लीजिए, किसी भी सेवा के लिए जनसंख्या सीमा का तात्पर्य उस अधिकतम दूरी से है जो लोगों को सेवा का उपयोग करने के लिए तय करनी पड़ती है। अगला प्रश्न है, एक नदी, झील या झरने जैसे जलापूर्ति वाले स्रोत के निकट स्थित एक स्थान क्या कहलाता है? ऑप्शन देखिए दोस्तों, शुष्क बिंदु बस्ती, नम बिंदु बस्ती, रक्षक स्थान या फिर बाजार बस्ती। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, नम बिंदु बस्ती। एक नदी, झील या झरने इत्यादि जलापूर्ति वाले स्रोत के निकट स्थित कोई भी स्थान नम बिंदु बस्ती कहलाता है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रमुख नगर की अवधारणा किसने प्रतिपादित किया है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है प्रमुख नगर की अवधारणा ये जेफरसन के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। याद रखिएगा, जेफरसन ने प्राथमिक नगर की अवधारणा दी थी। इसके अनुसार किसी देश का सर्वाधिक जनसंख्या वाला सबसे बड़ा नगर प्रमुख नगर कहलाता है।
अगला प्रश्न है, देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और हर बार परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है, इसको याद करना बहुत जरूरी है। जनसंख्या भूगोल का जनक किस विद्वान को माना जाता है? ऑप्शन है J B Garnier, G T Trewartha, W Zielinski या जॉन आई क्लार्क। तो सही उत्तर है जी टी ट्रिवार्था। दोस्तों पॉपुलेशन ज्योग्राफी के जनक ट्रिवार्था यानी जी टी ट्रिवार्था को माना जाता है। उनके अनुसार जनसंख्या भूगोल का संबंध लोगों के पृथ्वी के आवरण में क्षेत्रीय अंतरों की समझ से है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे सघन बसा प्रदेश नहीं है? पूर्वी एशिया, दक्षिण एशिया, पश्चिमी यूरोप और उत्तरी यूरोप। तो सही उत्तर है उत्तरी यूरोप। दोस्तों उत्तरी यूरोप दुनिया का सघन बसा प्रदेश नहीं है, जबकि पूर्वी एशिया, दक्षिण एशिया और पश्चिमी यूरोप ये सघन बसे विश्व के प्रदेश हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नांग निम्नांकित क्षेत्रों में वर्ष 2014 में किस क्षेत्र में उनकी कुल जनसंख्या में वृद्ध जनसंख्या यानी 60 वर्ष से अधिक जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? उत्तरी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप या ओशिनिया? तो सही उत्तर है यूरोप। आप देख लीजिए 2014 में यूरोप में उनकी कुल जनसंख्या में वृद्ध जनसंख्या यानी 60 वर्ष से अधिक जनसंख्या का प्रतिशत बहुत अधिक था। अगला प्रश्न है कि अमेरिकी समाजशास्त्री लेविस ममफोर्ड ने नगरों के विकास की कितनी अवस्थाएँ बताई हैं? तो लेविस लेमफोर्ड के, ममफोर्ड के अलावा ये दोस्तों छह जो है अवस्थाएँ हैं नगरों के विकास की। अमेरिकी समाजशास्त्री लेविस ममफोर्ड ने नगरों के विकास की छह अवस्थाएँ इयोपोलिस, पोलिस, मेट्रोपोलिस, मेगापोलिस, टायरेनोपोलिस और नेक्रोपोलिस, ये नगरीय विकास की चार अवस्थाएँ हैं जो हैं इनके द्वारा जो बताई गई हैं अमेरिकी समाजशास्त्री लेविस ममफोर्ड के द्वारा। अगला प्रश्न है, कौन सी सामान्यतः सामाजिक कल्याण का संकेतक नहीं माना जाता है, आपको बताना है। शिशु मृत्यु, महिला साक्षरता, पेयजल की उपलब्धता और अपराध। तो सही उत्तर है शिशु मृत्यु और अपराध। देखिए ए और डी दोनों ही इसमें सही हो जाएँगे, ये सामाजिक कल्याण के जो है संकेतक नहीं माने जाते हैं। आप देख लीजिए कि शिशु मृत्यु और अपराध दोनों को सामान्यतः सामाजिक कल्याण का संकेतक नहीं मानते हैं। मध्य प्रदेश आयोग ने इस प्रश्न को मूल्यांकन से बाहर कर दिया था। अगला प्रश्न है, जनसंख्या के बढ़ते क्रम में नगरीय बस्तियों का निम्नलिखित में से कौन सा समूह सही है? तो सही उत्तर है नगर, शहर, महानगर और सन्नगर। देखिए दोस्तों जनसंख्या के बढ़ते क्रम में नगरीय बस्तियों का सही क्रम इस प्रकार से हो जाएगा, नगर, शहर, महानगर और सन्नगर। अब एक नगर का विकास होते होते अन्य नगरों से मिल जाते हैं तो उसे कन्वर्वेशन या कन अर्बनेशन अर्बेशन कहते हैं, तो जिसको सन्नगर कहा जाता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। इसमें प्राथमिक नगर, मेगापोलिस, सीबीडी और कोटि आकार सिद्धांत और उनके प्रतिपादकों के बारे में बताना है। प्राथमिक नगर का जो सिद्धांत है जेफरसन ने दिया है, मेगापोलिस गाटमैन के द्वारा, सीबीडी दोस्तों सीबीडी कोल्बी के द्वारा और कोटि आकार सिद्धांत जिफ के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। तो सही सुमेलन किस तरह से हो जाएगा? सही सुमेलन तीन चार दो और एक, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए आपका सही सुमेलन हो जाएगा। अगला प्रश्न है सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए। इसमें सिद्धांत और उनके जो है महत्वपूर्ण जो प्रतिपादक हैं उनसे मिलान करना है। संकेंद्रित सिद्धांत इसको बर्गेस के द्वारा दोस्तों प्रतिपादित किया गया था। खंडीय सिद्धांत का प्रतिपादन होमर डायट के द्वारा। बहुनाभिकीय सिद्धांत आप जानते हैं कि सी डी हैरिस और उलमैन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। संयुक्त या फ्यूज्ड वृद्धि सिद्धांत ये गैरिसन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। तो सही उत्तर हो जाएगा चार दो तीन और एक। तो आइए चार दो तीन और एक ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है आपको बताना है। अमलैंड एंड्री एलिक्स सही है, नगर प्रदेश आर ई डिकिंसन सही है, हिंटरलैंड एफ एच ग्रीन सही है और urban field R M Northam ये आपका सही नहीं है। अर्बन फील्ड जे फ्रीडमैन और जे मिलर के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। और अर्दम जो है अर्बन फील्ड अर्बन जियोग्राफी नामक पुस्तक आर एम नार्दम के द्वारा लिखी गई है। लेकिन ये जो आप बता रहे हैं कि अर्बन फील्ड ये जे फ्रीडमैन और जे मिलर द्वारा प्रतिपादित संकल्पना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दरों में से कौन सा एक प्राकृतिक जनसंख्या वृद्धि दर को ज्ञात करने के लिए सही है? तो उत्तर है जन्म दर और मृत्यु दर का अंतर। दोस्तों ये प्राकृतिक जनसंख्या वृद्धि दर को ज्ञात करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है। आप जान लीजिए कि जनसंख्या का, जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि का तात्पर्य किसी क्षेत्र में दो समय अंतरालों में जन्म और मृत्यु के अंतर से बढ़ने वाली जनसंख्या से है। प्राकृतिक वृद्धि जन्म माइनस मृत्यु होता है और जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि तब होती है जब वास्तविक वृद्धि बराबर जन्म माइनस मृत्यु प्लस अप्रवास माइनस उत्प्रवास होता है। तो याद रखिएगा, जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि को ज्ञात करने के लिए जन्म दर और मृत्यु दर का अंतर निकालना पड़ता है। अगला प्रश्न है, कौन सी अक्षांश यूरोपियन जनसंख्या की धुरी कहलाती है? तो सही उत्तर हो जाएगा 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश। दोस्तों 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश यूरोपियन जनसंख्या की धुरी कहलाती है। इसका कारण ये है कि यूरोप में जनसंख्या की सघनता 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 60 डिग्री उत्तरी अक्षांश के मध्य है और सर्वाधिक सघनता 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश के निकटवर्ती क्षेत्रों में पाई जाती है। इसलिए 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश को यूरोपीय जनसंख्या की धुरी कहते हैं।
अगला प्रश्न है, नगर गांव से मुख्यतः किस संदर्भ में भिन्न होते हैं? कार्य, स्थिति, आकृति या सांस्कृतिक विविधता? तो सही उत्तर है कार्य। देखिए, दिए गए विकल्पों के अनुसार नगर गांवों से कार्य के संदर्भ में भिन्न होते हैं। गांव में कार्य मुख्यतः कृषि, जबकि नगरों में उद्योग या सेवा क्षेत्र यानी तृतीय क्षेत्र के कार्य होते हैं। अगला प्रश्न है, नगर प्रभाव क्षेत्र के लिए अलगाव बिंदु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? तो पी डी कन्वर्स। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है नगर प्रभाव, नगर प्रभाव क्षेत्र के लिए दोस्तों अलगाव बिंदु सिद्धांत का प्रतिपादन के पी डी कन्वर्स द्वारा किया गया है। और आप देख सकते हैं नगर प्रभाव क्षेत्र के लिए अलगाव बिंदु या द्विविभाजक बिंदु सिद्धांत का प्रतिपादन पी डी कन्वर्स ने उन्नीस सौ उनचास में किया। ये रैले के फुटकर गुरुत्वाकर्षण मॉडल का संशोधित रूप है। इसके अनुसार दो नगरों ए और बी के मध्य विभाजक बिंदु की दूरी ए नगर से डी ए और बी नगर से डी बी होगी, जिसका परिकलन सूत्र D A is equal to small D by one plus under root P B by P A होता है। यहाँ पर डी ए ए नगर से विभाजक बिंदु की दूरी, डी बी बी नगर से विभाजक बिंदु की दूरी, स्मॉल डी ए और बी नगर के बीच की दूरी और पी ए ए नगर की जनसंख्या और पी बी बी नगर की जनसंख्या है। अगला प्रश्न है दोस्तों, केंद्रीय स्थानों के कार्य प्रकार और उनके वितरण पर कौन सा सिद्धांत प्रभावी नहीं है, आपको बताना है। देखिए, केंद्रीय स्थानों के कार्य प्रकार और उनके वितरण पर कौन सा सिद्धांत प्रभावी नहीं है, आपको बताना है। ऑप्शन है आपके बाजार सिद्धांत, यातायात सिद्धांत, संकेंद्रिता वलय सिद्धांत और प्रशासकीय सिद्धांत। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, संकेंद्रिता वलय सिद्धांत। तो देखिए दोस्तों, केंद्रीय स्थानों के कार्य प्रकार और उनके वितरण पर संकेंद्रिता वलय सिद्धांत प्रभावी नहीं है। ये सिद्धांत अमेरिकी समाजशास्त्री बर्गेस ने प्रतिपादित किया, जो शिकागो नगर के अध्ययन पर आधारित था। इसके अनुसार कार्यात्मक पेटियां नगर के केंद्र के सभी ओर केंद्र संकेंद्रीय वलय के रूप में विकसित होती हैं। अगला प्रश्न है, विश्व में सबसे प्राचीन नगरीकरण का प्रमाण कहाँ मिलता है? मेसोपोटामिया, सिंधु, हड़प्पा या मिस्र? तो देखिए दोस्तों, दिए गए विकल्पों में मेसोपोटामिया, हड़प्पा, सिंधु सभ्यता और मिस्र समकालीन नगरीय सभ्यताएं मानी जाती हैं, इसलिए यहाँ पर किसी स्पष्ट निर्देश पर पहुंचा नहीं जा सकता है। और आयोग द्वारा उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा इसका उत्तर मेसोपोटामिया को माना गया है, लेकिन ये सभी समकालीन सभ्यताएं हैं, इसलिए इनका स्पष्ट उत्तर नहीं दिया जा सकता है। अगला प्रश्न है और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि नगर नियोजन की बारोक प्रणाली किससे संबंधित है, आपको बताना है। पूरा ऐतिहासिक काल से, प्राचीन काल से, पुनर्जागरण काल से या फिर मध्यकाल से। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, पुनर्जागरण या रेनेसां से।
दोस्तों, नगर नियोजन की बारोक प्रणाली पुनर्जागरण काल से संबंधित है। इसका विकास यूरोप में हुआ था और इसकी शुरुआत रोम में हुई थी। वहाँ से फ्रांस, इटली, स्पेन, पुर्तगाल आदि क्षेत्रों में इसका प्रसार हुआ था। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। इसमें आपने जनसंख्या एवं नगरीकरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ा। ये प्रश्न प्योर भूगोल या जिसको कहा जाए कि भूगोल विषय के लिए बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें विभिन्न जनसंख्या शब्दावली, जनसंख्या प्रतिरूप और मॉडलों के बारे में जो चर्चा की गई है वो भूगोल विषय के लिए अति महत्वपूर्ण है। कई प्रश्न ऐसे हैं जो सामान्य अध्ययन की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं, लेकिन इसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं वो भूगोल विषय के जो है भूगोल विषय से आयोजित परीक्षाओं के लिए इम्पॉर्टेंट हैं, तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। अगले वीडियो में हम अधिवास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, जो कि मानव भूगोल के अंतर्गत महत्वपूर्ण चैप्टर है। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।